अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों आज हम देखते हैं इंशाअल्लाह एक अकाउंट्स का software जिसकी मदद से आप अपने Business को और पर्सनल जो एक्सपेंस एंड इनकम है उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो अगर हम इंटरनेट पे वेबसाइट पे हम जाएंगे और वहाँ जाके लिखेंगे ना Wave ऐप, तो देखिए हम Wave ऐप करेंगे तो हम इस अकाउंट्स के software में आ सकते हैं। बेसिकली ये software जो है अपने कंपनी के और पर्सनल एक्सपेंस को रिकॉर्ड करने के लिए बड़ा बेहतरीन ऑनलाइन और फ्री software जो है ये अवेलेबल है। तो इसकी डिटेल को आप अच्छी तरीके से बाद में देख सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि बिल्कुल टू the point इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए ताकि हम अपने पर्सनल और Business को कैसे मेंटेन कर सकते हैं। तो पहले इसके अंदर इंशाल्लाह मैं Business के हवाले से चंद चीज़ें बताता हूँ और उसके बाद कुछ पर्सनल चीज़ों को रिकॉर्ड करने बता दूँगा। तो उसका फ़ायदा ये हो जाएगा कि आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा कंप्लीट। तो इसके ऊपर मैं वीडियोस नहीं बना सकता क्योंकि मेरा सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन हाँ आपने मुझसे जो लोग सवाल करते हैं कि आप अपनी कंपनी का अकाउंट्स कैसे मेंटेन करते हैं, तो उसका जो राज है वो ये है। और इसके जो कुछ फ़वाइद हैं वो मैं आपको लाइव कुछ एग्जांपल्स करके दिखा दूंगा इंशाल्लाह, एक दो, तो उसको आपको क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह। तो जब हम इसके अंदर आते हैं, अपना account बनाते हैं और account बनाने के बाद इसका ये सिंबल है Wave का और Artistic i Institute मेरे इंस्टीट्यूट का नाम है, लेकिन इसके अंदर क्योंकि मैं प्रिंटिंग का काम ही करता हूँ तो मेनली मुझे प्रिंटिंग के लिए यूज़ करना पड़ता है। स्टूडेंट की फ़ीस और बहुत सारी चीज़ें भी रिकॉर्ड हो सकती हैं, लेकिन मैं आपको Invoicing पॉइंट ऑफ व्यू से इस चीज़ को समझाना चाहता हूँ। तो इसमें पहली चीज़ है प्रोफेशनल Invoicing है, बेटर bookkeeping है और कैप्चर रिसिप्ट है। पहले में काम यह है कि वही Invoicing एंड कोटेशंस का काम हो सकता है। दूसरे में आपके जो पर्सनल एक्सपेंस हैं, इनकम, वो रिकॉर्ड होती है। और तीसरे में अगर आपने कोई ग्रॉसरी या किसी भी किस्म की कोई शॉपिंग की है तो उसकी जो रिसिप्ट आपको मिलती है, चाहे आपने शूज़ परचेज़ किए हों, चाहे आपने ग्रॉसरी की हो, चाहे आपने जो है कहीं रेस्टोरेंट में खाना खाया हो, तो लेकिन आपको पता नहीं चलता at the end of month कि मेरे पैसे गए कहाँ। तो इस ये आपको ज़रूर हेल्प करेगा इंशाल्लाह कि किस तरीके से आप अपनी चीज़ों को बस मेंटेन, इसमें काम असल चीज़ है कि आप अपनी चीज़ को रिकॉर्ड करें। जब रिकॉर्ड करेंगे तो आपके सामने मंथ के एंड में आपकी हर चीज़ जो है वो कैप्चर हो जाएगी और आपको नज़र आएगा कि अभी कहाँ मैं ज़्यादा खर्च कर रहा था, कहाँ मुझे कम खर्च करना चाहिए था। तो ये आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इन चीज़ों का ये फ़ायदा होता है। तो सबसे पहले मैं आ जाता हूँ पर्सनल Invoicing में। अच्छा जी, हम पर्सनल Invoicing में आते हैं तो देखें ये हमें बोलता है कि आप अपनी कंपनी का लोगो ऐड करें, तो ये हमारा लोगो आ जाएगा। जो आप कलर्स इसमें से लेना चाहते हैं कि भाई मेरा जो कलर है वो इस स्टाइल से चले, इन शेड्स में चले, तो आप वो कलर ले सकते हैं। लेकिन मैं basic में यहाँ कुछ ऑरेंज टच पे रहने देता हूँ। तीसरी चीज़ क्या है कि हमारी इनवॉइस का जो है टेम्पलेट, मैं चाहता हूँ कि ये हमारी इनवॉइस का इसका टेम्पलेट ऐसे रहे या इस स्टाइल से रहे या इस स्टाइल से रहे। तो फ़िलहाल मैं इसको ये स्टाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ और let's go, let's create, let's go.
मुझे चाहिए तो था कि मैं अपना लोगो ऐड कर लेता। अच्छा जी, अब इनवॉइस जब हमारी आती है तो इसके अंदर होता है कि ऐड अ कस्टमर, आपका जो कस्टमर है आप उसका लोगो भी इसमें ऐड कर सकते हैं और उसकी डिटेल ऐड कर सकते हैं। तो बिलफर्ज जैसे आ, मैं एक टेम्पली एक वो बना लेता हूँ, मैं कस्टमर, मैं अपने आप को ही एक अपना कस्टमर बना लेता हूँ कि ये आर्टिस्टिक है और असफर अहमद मैंने ये कर दिया। तो देखिए ये मेरा कस्टमर आ गया और इसकी ईमेल डिटेल आ गई। Choose a different customer, customer हम चेंज भी कर सकते हैं। अच्छा जी, ये तो हमारे एक इनवॉइस का एक फॉर्मेट आ गया, लेकिन इस इनवॉइस से पहले जो है मैं जाना चाहता हूँ एस्टीमेट में, कि मैं वंस मैं एस्टीमेट में क्या इसको लीव कर देता हूँ। हम एस्टीमेट सबसे पहले हम बनाते हैं कि हम किसी भी क्लाइंट को हम कोई कोटेशन देते हैं कि भाई ये मेरा जैसे प्रिंटिंग का काम है कि मैं चाहता हूँ कि ये बुक मैं आपको इतने की प्रिंट करके दूंगा या स्टिकर आपको इतने की प्रिंट करके दूंगा। तो सबसे पहले हम उसको एक कोटेशन सेंड करते हैं। तो हम सबसे पहले कहेंगे क्रिएट एन एस्टीमेट। इस एस्टीमेट को आप यहाँ कोटेशन भी लिख सकते हैं, वन भी लिख सकते हैं। ये इसका फॉर्मेट आ गया। अब इसमें मैं सेलेक्ट करना चाहता हूँ कि मेरा कस्टमर कौन सा है, आर्टिस्टिक। इसको मैं एक देना चाहता हूँ इनवॉइस, और जिसकी लिमिट होगी कि भाई वन वीक के अंदर वो पेमेंट कर दे। और ये हमारे पास हेड सब हेडिंग है, फुटर है और मेमो है। मेमो में कहना चाहता हूँ कि भाई फिफ्टी परसेंट, ये मैंने इसको एक मेमो दे दिया। अच्छा, अब मैं यहाँ से सिलेक्ट करना चाहता हूँ कि कोई स्टिकर हैं या हमारे पास पोस्टर्स हैं या कुछ भी है। अब मैं पोस्टर यहाँ ऐड करना चाहता हूँ तो पोस्टर कर देता हूँ, पोस्टर और ऐड पोस्टर, और इसकी सेल्स डिस्क्रिप्शन क्या है हमारे पास, ये पोस्टर मैंने ले लिया तो इसको मैं कर देता हूँ। तो क्वांटिटी कितनी प्रिंट हो रही है भाई, टेन थाउजेंड इसकी क्वांटिटी प्रिंट हो रही है। प्राइस जो है ना फाइव रुपीज़ है, तो हमें पता चल गया कि फिफ्टी थाउजेंड का बढ़ जाए। अगर कोई टैक्स है तो हम यहाँ टैक्स ऐड कर सकते हैं। टैक्स ऐड करने के लिए जब आप टैक्स ऐड करेंगे तो न्यू ऐड न्यू टैक्स, यानी बिल फॉर जैसे मैं यहाँ आया और यहाँ आने के बाद मैंने बोला कि जी एस टी हमें देना है इसके अंदर, और एब्रीविएशन भी जी एस टी ही है हमारे पास, और उसको मैंने डाल दिया कि सेवनटीन परसेंट जो है हमारा इसका टैक्स होता है, तो इसको ऐड टैक्स कर दिया। तो जब मैं जी एस टी पे करूँगा तो इस ऑटोमेटिकली जी एस टी के साथ ऐड होके हमारे पास ये एक एस्टीमेट बन गई। इसको जस्ट मैंने सेव किया। अब सेव करने के बाद फ़ायदा इसका ये होगा कि ये यहीं से डायरेक्टली क्लाइंट को हम सेंड कर सकते हैं। मसलन मैंने इसको सेव किया, देखिए सेव करने के बाद इसने एस्टीमेट की एक फॉर्मेट मुझे चेक कराया कि भाई ये आपके पास क्लाइंट के पास इस स्टाइल से जाएगा। तो इसकी ये इसकी प्राइस होगी ग्रैंड टोटल, और ये क्लाइंट है असफर अहमद खान का नाम है, और पोस्टर जा रहे हैं टेन थाउजेंड फाइव उसकी रुपीज़ की प्राइस है, और उसके बाद सेल टैक्स जो है ना साढ़े आठ हज़ार रुपये का लग रहा है, एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, और ये फिफ्टी परसेंट एडवांस और fifty percent at time of delivery. अच्छा जी, आप इसको एडिट भी कर सकते हैं अगर हमसे कोई गलती हो गई हो या हम इसमें कोई और आइटम ऐड। दूसरा ये है कि कस्टमर व्यू भी हम देख सकते हैं कि कस्टमर को किस तरीके से नज़र आएगा।
आपका जो क्लाइंट है, आपका जो कस्टमर है, उसको इस स्टाइल से नज़र आएगा। तो ठीक है, हम बैक कर लेते हैं। सेंड, अब ये बड़ा मज़े का इसके अंदर ऑप्शन है कि हमने सेंड किया, सेंड विद Wave. मैं चाहता हूँ कि Wave से डायरेक्ट ईमेल चली जाए, या जीमेल के थ्रू जाए, याहू के थ्रू या आउटलुक के थ्रू, लेकिन मुझे सबसे अच्छा लगता है कि Wave के थ्रू ही मैं सेंड कर दूँ। अगर मुझे एक्सपोर्ट्स की पी डी एफ चाहिए तो वो भी मिल सकती है, और प्रिंट करना चाहें तो वो भी हम कर सकते हैं। तो सेंड विद Wave मैंने किया। ये ईमेल एड्रेस मैं ऑलरेडी डिफाइन कर चुका था और इसके अंदर मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ। सेंड मैंने किया तो ये क्लाइंट के पास यहाँ से चली गई। अब अगला स्टेप ये है कि बिल पर ऐसा होता है कि क्लाइंट के पास आ, मेरे पास ये बराबर मैंने अपने खोला हुआ, देखिए ये एस्टीमेट मेरे पास आ गया और ये मैं अपने पास चेक करता हूँ कि मेरे पास टोटल एस्टीमेट आया fifty eight thousand five hundred का। तो व्यू इन ब्राउज़र हम कर सकते हैं। और जैसे अब मैं समझ लें कि जैसे क्लाइंट हूँ तो मैंने व्यू इन ब्राउज़र किया और मेरे पास जो है ये तमाम चीज़ें आ गई कि Artistic i Institute की जानिब से आया है, कस्टमर जो है ना वो आर्टिस्टिक है। तो ये देखिए हमारे पास है। अब मैं इसका प्रिंट भी निकाल सकता हूँ, इसको पी डी एफ भी डाउनलोड कर सकता हूँ, तो मुझे इसकी बहरहाल ज़रूरत नहीं है। तो अब बिलफर्ज जैसे मैंने अप्रूवल दे दी कि हाँ भाई ये अप्रूव है, अब आप इसको प्रिंट कर लें, तो मैं यहाँ आऊँगा और इसको कर दूँगा कन्वर्ट टू इनवॉइस। ऑटोमेटिकली क्या करेगा कि यही मेरे एस्टीमेट को कन्वर्ट कर देगा किसमें, आपके इनवॉइस में। अब इनवॉइस में मैं कहना चाहता हूँ कि भाई एक पेमेंट मेरे पर रिकॉर्ड होनी चाहिए लाजमी की जो फिफ्टी परसेंट एडवांस आया। तो जब मैंने इसको कन्वर्ट टू इनवॉइस किया तो मैं इसको चेक करता हूँ कि हाँ इसके अंदर तमाम चीज़ें सही हैं। अब ये हमारे पास इनवॉइस की एक सेटिंग आ गई। अब मैंने यहाँ से किया ऐड, अब मैं इसको बोलता हूँ स्टिकर, उसने बोला यार एक स्टिकर भी साथ में प्रिंट कर देना, तो मैं इसको लिख देता हूँ राउंड स्टिकर। राउंड स्टिकर जो है टू थाउजेंड मुझे चाहिए और पॉइंट फाइव जीरो की इसकी कॉस्ट होगी और इसमें भी वही टैक्स ऐड होगा जो हमारे पास ऑलरेडी इसमें डिफाइन हुआ होता। आप याद रखिए कि इसके अंदर जो चीज़ आप वंस ऐड करते जाएंगे वो आपके क्लाइंट का रिकॉर्ड होता जाएगा और बेहतरीन आपको नेक्स्ट टाइम जस्ट सिर्फ दो या तीन क्लिक करने होंगे और आपकी एस्टीमेट और हर चीज़ रेडी होगी इंशाल्लाह। जब मैंने चेक किया और उसको मैंने बोला सेव एंड कंटिन्यू। जैसे ही सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो हम आपको वही ड्राफ्ट की शक्ल में हमें दिखाएगा कि भाई ये ड्राफ्ट है और ये क्लाइंट के पास जा रहा है। अब इसमें मुझे एक चीज़ ऐड करनी है, अप्रूव ड्राफ्ट किया और इसके अंदर मुझे फिफ्टी परसेंट पेमेंट जो है वो ऐड करनी है। तो देखिए मैं जैसे ही अप्रूव ड्राफ्ट किया कि ड्राफ्ट अप्रूव हो गया, अब आ गया रिकॉर्ड ऑफ पेमेंट। तो रिकॉर्ड ऑफ पेमेंट जो है ना इसको फिफ्टी परसेंट है, तो मैं इसमें लिख देता हूँ कि बस इसने थर्टी परसेंट थर्टी थाउजेंड जो है मुझे दे दिया है और बैंक पेमेंट है, पेमेंट account जो है वो ओनर सिक्योरिटी में आ गया हमारे पास, और ये इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ फिफ्टी परसेंट।
सबमिट कर दिया और सबमिट करने के बाद सेंड अ रिसिप्ट, और क्लाइंट को यहीं से सेंड कर दिया आपने, यानी और कोई सिलसिला ही नहीं है कुछ ही, आपने और कोई काम करना ही नहीं है, ना एक्सेल में जाने की ज़रूरत है ना कुछ और करने की ज़रूरत है, यहीं के यहीं आपका काम कंप्लीट हो गया। वंस अगेन मैं चेक करता हूँ क्लाइंट हैंड पे, तो जब क्लाइंट हैंड पे मैं चेक करता हूँ तो देखिए मेरे पास यहाँ पेमेंट रिसिप्ट आ गई कि भाई आपका जो ऑर्डर था उसके अंदर आप, क्योंकि हमें क्लाइंट को बैंक पेमेंट हुई है थ्री थाउजेंड की एडवांस आ गया, तो ये भी हमें इन्फॉर्म करना होता है कि ये मेरे पास आ चुका है। और उसके बाद जब ये ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा तो कंप्लीट पेमेंट का भी एक बिल हम इसको दे देंगे। तो इसके अंदर विदाउट एनी पेपर इन्वॉल्वमेंट आप ऑनलाइन सारा काम करके दे सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये यहाँ तक बात आपकी समझ में आ गई होगी। और इसके अंदर फ़ायदा ये है कि मज़ीद इसके अंदर कस्टमर स्टेटमेंट है, कस्टमर्स को आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं कि एक बार बैठ के आपके जितने कस्टमर हैं उनको ऐड कर दें, बल्कि ये भी एक बार बैठ के करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास जैसे जैसे जो कस्टमर आता जाए उसको आप ऐड करते जाइए और आपकी ये बेहतरीन तरीके से रिकॉर्ड बनता रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पिछले तीन साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो जो मेरे कस्टमर हैं वो ऐड हुए हुए हैं और इतने मज़े से मैं उनके साथ काम कर रहा हूँ कि मुझे बहुत मज़ा आ रहा है, वो भी सेटिस्फाई हैं, हम भी अल्हम्दुलिल्लाह सेटिस्फाई हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये तो आपके यहाँ समझ में आ गया होगा आ, किस हिसाब से, कंपनी के हिसाब से। अब इसके अंदर मज़ीद बहुत सारे सवालात हैं। इसके अंदर हमारे पास यहाँ परचेजिंग है, बिल्स हैं, रिसिप्ट हैं, वेंडर्स हैं, ये हम ऐड कर सकते हैं जिनसे हम काम कर रहे हैं वो हम यहाँ ऐड कर लें, और जिनसे हम काम कर रहे हैं उनको भी ऐड करें, क्योंकि जब हम किसी से कोई चीज़ मटेरियल परचेज़ करते हैं तो उसका बिल भी तो हमारे पास होना चाहिए ना कि उसको हमें कितने पैसे अदा करने हैं। उसके बाद बड़ी चीज़ जो है ना हमारा अकाउंट्स है, जिसके अंदर हमारे पास ट्रांजेक्शन्स हैं सारी। तो ये Wave ऐप आपके लिए ये हेल्प करेगा कि आपके प्रॉफिट एंड लॉस, आपकी जितनी चीज़ें हैं उसको ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड करता है और बेहतरीन तरीके से काम करता है। देखिए ये आपकी ट्रांजेक्शन आ गई कि थर्टी थाउजेंड जो है आपके account में आए हुए हैं, ये इसने आपके लिए मेंटेन किया हुआ है। अब अगर इससे रिलेटेड कोई एक्सपेंस ऐड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से एक्सपेंस ऐड करूँगा और इसके लिए मैं पेपर मटेरियल परचेज़ किया मैंने, मटीरियल एंड स्टिकर इस ऑर्डर के लिए, तो उसको मैंने डिफ़ाइन कर दिया कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन बीस हज़ार रुपये का इसके लिए मटीरियल परचेज़ किया है। तो यहाँ आके इसको किसी न किसी कैटेगरी में अगर हम डाल सकते हैं और ये पेपर एंड मटीरियल आ गया, तो आप ये देखिए कि यही चीज़ हमारे पास यहाँ आ गई। ठीक है जी। तो इससे आप बहुत अच्छे तरीके से अपने जो अकाउंट्स है उसको मेंटेन कर सकते हैं। नेक्स्ट, मैं वीडियो नहीं चाहता कि ज़्यादा लंबी हो, तो बस नेक्स्ट में मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ। यहाँ से आने के बाद आप इसको अगर पर्सनल करेंगे और पर्सनल के अंदर भी आके इसी तरीके से आप अपनी चीज़ों को रिकॉर्ड कर सकते हैं।
पर्सनल में भी आपके वंस आपको अपनी कुछ डिटेल्स देनी होंगी और वो डिटेल्स एंटर करने के बाद आप ये देखिए automatically cash flow, profit and loss, आपका नेट इनकम और एक्सपेंस ब्रेकडाउन जो है तमाम चीज़ें ये बना के दे देगा। यहाँ आपकी परचेज हल हो जाएंगी, यहाँ आपके सारे वही उसी तरह से अकाउंट्स के आपके मसाइल हल हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक एक ये सिर्फ एक आइडिया देना था कि आप सॉफ्टवेयर यूज़ करें। इस सॉफ्टवेयर के हवाले से अगर आपको कोई परेशानी आती है, कोई मुश्किल आती है, तो अगर मेरे पास चंद सवाल जमा हो जाएंगे तो मैं उसको जमा करके इंशाल्लाह एक वीडियो बना दूंगा, वरना मैं इसी पे इत्तेफाक करता हूँ। और मेरी सजेशन यही है कि आप इसको, इस सॉफ्टवेयर को अपनी पर्सनल लाइफ को, घर के होम एक्सपेंसेस को और Business को रिकॉर्ड करने के लिए ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। दुआओं की दरख्वास्त है। अस्सलाम वालेकुम।